नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में जो जानकारी आपको देने जा रहा हूँ ये milky mushroom की प्रॉफिट कैलकुलेशन को लेकर के बनाया गया है। तो इसको पूरा सुनिएगा और समझने की कोशिश कीजिएगा ताकि आपको कैलकुलेशन समझ में आ जाए। क्योंकि जब भी आप कोई business करने जाते हैं सबसे पहले आपके मन में यही सवाल आता है कि इसमें खर्चा कितना लगेगा, प्रॉफिट कितना आएगा। तो इसी को ध्यान में रखते हुए वीडियो मैंने बनाया है। तो milky mushroom का प्रॉफिट कैलकुलेशन जो है मैं आपको बहुत ही ईजी तरीके से बताने जा रहा हूँ ताकि आपको ये समझ में आ जाए और जब भी आप इसका business करेंगे तो आपको पहले से पता होगा कि आपका खर्चा कितना लगने वाला है और आपको प्रॉफिट कितना होने वाला है। तो इसको आगे बढ़ाने से पहले सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जो milky mushroom का जो प्रोडक्शन का ratio आता है, जो इसका प्रोडक्शन कैपेसिटी है वो 100 टू 200% होता है। यानी जितना आप सूखा भूसा लेते हैं उसका जो है 100% या 200% तक प्रोडक्शन होता है। मिनिमम टू हंड्रेड परसेंट है, यानी अगर आपने 2 किलो भूसा लिया है सूखा तो उसमें चाहे धान का भूसा चाहे गेहूं का, तो 2 किलो तक मशरूम आसानी से निकल जाती है। तो मैं उदाहरण आपको 2 किलो भूसे के हिसाब से बताऊंगा ताकि आपको समझ में आ जाए। एक बैग का मैं उदाहरण बताने जा रहा हूं। एक बैग का कैलकुलेशन अगर आपको पता हो जाएगा तो इसी तरह से आप चाहे इसका 100 बैग का कर लीजिए, 100 गुना करके 500 बैग कर लीजिए, 1000 बैग कर लीजिए, जितना आप चाहें उतना कैलकुलेशन कर सकते हैं। तो एक बैग के लिए अगर मैं 2 किलो भूसे का एक बैग अगर मानूं तो भूसा जो है दस रुपये के जी तक स्टैंडर्ड ratio जो है इसका यही होता है। कई जगह अगर धान का पारा आप देखें तो फ्री में भी मिल जाता है, लेकिन मैं इसको दस रुपये किलो के हिसाब से अगर मानूं तो 2 किलो अगर सूखा भूसा लेंगे तो बीस रुपये का सूखा भूसा हो जाएगा। इसके लिए एक बैग चाहिए होगा, पॉलीथीन बैग। अगर दो रुपये मैं मान लूँ उसका तो दो रुपये हो गया बैग का। और 2 किलो भूसे में आपको 200 ग्राम मशरूम का बीज डालना होता है, यानी 1 किलो भूसे में 100 ग्राम तो 2 किलो में 200 ग्राम आपका मशरूम का बीज हुआ। तो ये जो है मशरूम का जो बीज मिलता है इसका कई कई जगह जो है डेढ़ सौ रुपये के जी, कहीं सौ रुपये, कहीं अस्सी रुपये के जी, कहीं एक सौ तीस, कहीं एक सौ बीस, इस तरह से जाता है। तो मैं एक सौ तीस रुपये पर के जी के हिसाब से इसका स्टैंडर्ड ratio मान लेता हूँ। तो 130 के हिसाब से अगर 200 ग्राम बीज का रेट निकालेंगे तो छब्बीस रुपये होता है। इसमें जो बाविस्टीन फार्मलिन दवा लगेगा बहुत ज़्यादा नहीं लगता है, लेकिन पाँच रुपये एक बैग पे मैं मान लेता हूँ खर्चा आएगा। और इसके अलावा जो है इसमें अदर चार्जेस भी आते हैं कुछ, जैसे आपका ट्रांसपोर्टेशन खर्चा होगा, बिजली का खर्चा होगा, पानी का होगा, लेबर होगा, तो दो दो चार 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 पाँच पाँच रुपये जो है इन सब पे भी खर्चा होगा एक बैग पे। तो इसको भी मान लें, प्लस इसमें केसिंग मिट्टी भी बनती है, चूँकि milky mushroom बिना केसिंग मिट्टी के नहीं ग्रो होता है। तो इसको सारा मिला करके खर्चा फोर्टी सेवन रुपीज़ हम मान लें अगर, तो टोटल जो जोड़ेंगे तो भूसा जो है दो किलो का बीस रुपये, पॉलीथीन दो रुपये का, और दो सौ ग्राम मशरूम का बीज छब्बीस रुपये का, दवा पाँच रुपये का, और जो अदर खर्चे हैं सारे केसिंग मिट्टी मिला करके हमने फोर्टी सेवन रुपीज़ मान लिया। टोटल जो खर्चा आ रहा है वो आ रहा है सौ रुपया। एक बैग बनाने पे टोटल खर्चा जो है सारा खर्च काट के, लेबर चार्ज काट के, पानी, बिजली, ट्रांसपोर्टेशन खर्चा, केसिंग मिट्टी सारा काट के जो है इसमें जितने भी मटेरियल यूज किए हैं सब जोड़ करके एक बैग का खर्चा सौ रुपये मैक्सिमम। वैसे जो खर्चा मैंने लिया है आपको बता दूं इतना नहीं लगता है, एक बैग का जो खर्चा आता है मैक्सिमम पचास से साठ रुपये आता है, सत्तर रुपये तक जा सकता है, इतना ज़्यादा, इससे ज़्यादा नहीं जाता है। लेकिन मैंने इसमें अधिकतम कैलकुलेशन इसलिए लिया है ताकि आपको कल समझने में आसानी हो और आपका कोई नुकसान ना हो। तो सौ रुपये जो है आपका दो किलो मशरूम का जो है बैग आपने बनाया, सारा खर्चा काट के आपका सौ रुपये खर्चा हुआ। तो अब इसमें जो है सारे खर्चे जोड़ के सौ रुपये आपने लगाए तो मशरूम कितना निकलेगा? मिनिमम जो है हंड्रेड परसेंट, यानी दो किलो भूसा था तो दो किलो आपका मशरूम निकलेगा और मैक्सिमम चार किलो। तो मिनिमम मैं मान के चलता हूँ दो किलो मशरूम निकलेगा। गर्मी के दिन में होता है तो गर्मी के दिनों में मशरूम का रेट बढ़ जाता है, दो से तीन सौ रुपये के जी तक जाता है। तो दो सौ रुपये किलो जो है मशरूम का भी अगर मैं मान लूँ प्राइस, तो इसमें आपका चार सौ रुपये का मशरूम बिक जाएगा। चार सौ रुपये का अगर मशरूम बिकता है आपका दो किलो, तो सौ रुपये जो खर्चा आया है उसको चार सौ में से माइनस कर दीजिए, आपका तीन सौ रुपये शुद्ध प्रॉफिट हो जाता है। अब आपने सौ रुपये लगाया था, सौ रुपये में आपका तीन गुना प्रॉफिट हो रहा है, यानी तीन सौ रुपये का प्रॉफिट हो रहा है। जो business का ratio है, प्रॉफिट का ratio है, तीन, तीन गुना आ रहा है, जबकि हम आपको सिर्फ बताते हैं कि आपका जो पैसा है तीन महीने में डबल हो जाएगा। कोई भी ऐसा business आप देख करके मार्केट में पता करिए पहले क्या इतना रिटर्न कहीं मिलता है। जब आप बैंक में पैसा डालते हैं तो एक साल इंतजार करने पे पाँच से छः परसेंट का रिटर्न आता है, जबकि इसमें तीन महीने के अंदर आपका पैसा दो से तीन गुना बढ़ रहा है। तो बहुत सारे लोग कहते हैं कि उनको मार्केटिंग में दिक्कत आती है, तो मैं उनके लिए बता दूं कि मार्केटिंग के लिए थोड़ा सा आपको मेहनत भी करना चाहिए। अगर रिटर्न आपका इतना ज़्यादा है, 200 से 300 परसेंट का रिटर्न आ रहा है, तो मार्केटिंग के लिए आपको थोड़ा सा मेहनत करना चाहिए, घर से बाहर निकलना चाहिए। बिल्कुल मशरूम बिकेगा, जैसे button मशरूम बिकता है उसी तरह से मिल्की मशरूम बिकता है, सब्जी के पर्पज से, अचार के पर्पज से बहुत ही परफेक्ट है ये। इसमें कम इन्वेस्टमेंट में रिटर्न बहुत ज़्यादा है, तो इसकी खेती कीजिए। अगर इसकी online ट्रेनिंग आप घर बैठे लेना चाहते हैं तो इंडिया के किसी भी कोने से अटेंड कर सकते हैं। हर महीने हम दो ट्रेनिंग इसकी अलाइन करते हैं, घर बैठे आप ट्रेनिंग अटेंड कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कॉन्टैक्ट नंबर है, आप जो है कॉल या व्हाट्सएप करके जानकारी भी हासिल कर सकते हैं, बाकी डिटेल इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। जो रिटर्न हमने बताया बिल्कुल एक्यूरेट है, सही है, कहीं से भी आप इसको पता कर लीजिए। अगर कोई सवाल है तो कमेंट जरूर करिएगा, मैं रिप्लाई देने की कोशिश करूंगा। आज के लिए फिलहाल इतना ही। Thank you so much.